हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, आज हम लोग देखेंगे कि polynomial का डिवाइड किस तरीके से करते हैं। इसमें ज्यादातर स्टूडेंट फंस जाते हैं और ज्यादातर स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये डिवीजन किस तरीके से करना होता है। तो आज जो मैं मेथड सिखाऊंगा, इस मेथड को अगर आप लोगों ने समझ लिया तो आप polynomial का किसी भी तरीके का डिवाइड आसानी से कर सकेंगे। तो आइए स्टूडेंट, इस polynomial को डिवाइड करके हम polynomial का डिवीजन सीखें। तो इसको डिवाइड करने के लिए स्टूडेंट, जैसे हम नॉर्मल डिवाइड करते हैं वैसे ही इसको ही करेंगे। इसको लिखेंगे पहले वैसे ही। इसमें देखिए x माइनस फोर हमारा डिवाइजर है, तो x माइनस फोर पहले लिख लेंगे और इससे हमें डिवाइड करना है इस polynomial को, तो उसको अंदर लिखेंगे टू एक्स की power four minus five x square minus six x और प्लस सेवन। और फिर अब हमें इस polynomial को इससे डिवाइड करना है, तो कैसे करेंगे, तो इसमें रफ वर्क का भी थोड़ा सा काम होगा, ये देखना किस तरीके से रफ वर्क में काम करेंगे हम। तो इसका जो फर्स्ट टर्म है, इसका फर्स्ट टर्म क्या है, टू एक्स की पावर फोर, उसको लिख लो रफ में टू एक्स की पावर फोर, और इसको डिवाइड करो इसके फर्स्ट टर्म x से। तो डिवाइड करने पे देखिए यहाँ ऊपर चार टाइम्स x है और नीचे एक x है, तो इस x से ये जो चार बार था ये तीन बार रह जाएगा और हमारे पास क्या आ जाएगा, ये टू एक्स की पावर थ्री आ जाएगा। ठीक है, जो ये आया इसको यहाँ पे एज अ क्वेश्चन लिखना है, तो ये टू एक्स की पावर थ्री हमारा यहाँ पे आ गया। अब क्या करेंगे, तो इससे इस polynomial जिससे जो डिवाइजर था उससे मल्टीप्लाई करेंगे। तो x माइनस फोर से इसको मल्टीप्लाई करो, क्या आ जाएगा हमारे पास, टू एक्स की पावर फोर माइनस फोर टू जा एट एक्स की पावर थ्री, ये हमारे पास आया। और ये जो आंसर आया इसको अब हमें लिखना है यहाँ पे, तो सिमिलर टर्म के नीचे सिमिलर टर्म लिखना होता है। x की पावर फोर तो x की पावर फोर के नीचे, तो ये है टू एक्स की पावर फोर और माइनस एट एक्स क्यूब। अब देखो यहाँ पे एट एक्स क्यूब क्यूब कहीं पे नहीं है तो इसलिए उसको बाहर लिखेंगे माइनस एट एक्स क्यूब। अब यहाँ पे लाइन डालो और लाइन डालने के बाद साइन चेंज करेंगे। यहाँ माइनस है, आपको पता है सब्ट्रैक्ट करते हैं तो साइन चेंज करने पे ये polynomial में साइन चेंज हो जाएगा, ये माइनस का ये क्या हो जाएगा प्लस, और यहाँ कोई साइन नहीं है प्लस, प्लस का हो जाएगा माइनस। इससे ये तो एलिमिनेट हो गया हमारा, सिमिलर टर्म हो गया और साइन ऑपोजिट है इसलिए। और यहाँ पे अब इस सबको हमें रीअसेंबल करके लिखना है, तो लिखते कैसे हैं, हमेशा decreasing order of their power. तो यहाँ पे देखो सबसे बड़ा ये एट एक्स क्यूब है और प्लस का साइन है तो उसको पहले लिखेंगे एट एक्स क्यूब, बाकी उसके बाद minus five x square minus six x और प्लस में सेवन।
ठीक है, अब यहाँ पे जो प्रोसीजर हमने पहले फॉलो किया था वही अब फिर से फॉलो करेंगे। क्या, तो सबसे पहले 8x cube हमें लिखना है, तो 8x cube लिखा, इसके पहले टर्म x से उसको डिवाइड किया, x से हमारा ये एलिमिनेट हुआ, बचेगा दो, और इसको लिख लेंगे 8x square. यहाँ पे कोई साइन नहीं है प्लस, तो यहाँ पे क्वेश्चन में लिखेंगे इसको प्लस 8x square, और इससे मल्टीप्लाई करेंगे किसको, x minus four से। तो x minus four से मल्टीप्लाई किया, इसको लिख लो, तो ये हो जाएगा 8x cube minus eight four जा thirty two, thirty two x square. अब इसे सेम टू सेम हमें यहाँ पे लिखना है, यहाँ पे आप इसको देखना ध्यान से, ये 8x cube minus thirty two x square को हमें यहाँ लिखना है, तो कैसे लिखेंगे, सिमिलर टर्म के नीचे सिमिलर टर्म, एक्स स्क्वायर को एक्स स्क्वायर के नीचे, तो minus thirty two x square. फिर क्या करेंगे, साइन चेंज, ये माइनस है तो ये प्लस हो जाएगा, ये माइनस, ये एलिमिनेट हो गया। यहाँ पे देखिए ये प्लस और माइनस तो ऑपोजिट साइन है, सिमिलर टर्म है, तो ये सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, प्लस में से माइनस को, तो 32 में से 5 को माइनस करेंगे तो हमारे पास 27, और साइन प्लस का है तो बड़ा, इसलिए 27 एक्स स्क्वायर रहने देंगे, बाकी सब ऐसे का ऐसा उतार लो। ठीक है, अब क्या करेंगे, यहाँ पे ध्यान से देखिएगा आप कि हमारे पास यहाँ पे जैसे हमने पहले किया वैसे ये 27x cube लिखेंगे, 27x एक्स स्क्वायर है सॉरी, और इसको हमें डिवाइड करना है डिवाइजर के पहले टर्म से विच इज x, तो x से इसको डिवाइड करेंगे तो देखिए क्या हो जाएगा, ये x से ये एलिमिनेट एक ही बचेगा, तो बचेगा हमारे पास 27x। अब ये 27x हमें क्वेश्चन में लिख लेना है, तो यहाँ पे क्योंकि साइन कुछ नहीं था उसके पीछे तो प्लस का होगा 27x। अब 27x से इसके डिवाइजर को x minus four को मल्टीप्लाई करना है, तो यहाँ पे x minus four से मल्टीप्लाई, तो ये हो जाएगा हमारे पास 27x square और माइनस ट्वेंटी सेवन को 4 से मल्टीप्लाई करने पे सात चौक अट्ठाईस और चार दूना आठ और दस, एक सौ आठ एक्स हो जाएगा। ठीक है, सात चौक अट्ठाईस का दो, चार दूना आठ, दो दस, एक सौ आठ एक्स। अब इसे हमें लिखना है यहाँ पे, तो ये कैसे 27x square similar term के नीचे सिमिलर टर्म माइनस हंड्रेड एट एक्स, और फिर क्या करेंगे, साइन चेंज, ये प्लस हो जाएगा, ये माइनस, ये एलिमिनेट हो गया, ये भी ऑपोजिट साइन है तो ये भी सब्ट्रैक्ट होगा, 108 में से 6 गए तो 102x और यहाँ पे बचेगा प्लस का 7, ये ऐसे ही उतार लिया। आप फिर से देखो, फिर से वही चीज क्या करेंगे, 102x हमने नीचे लिखा और उसके पहले टर्म जो x है उससे डिवाइड किया, तो x से x गया, बचेगा 102 और इसको हमें x minus four से मल्टीप्लाई, तो पहले 102 हम लिख लेते हैं क्वेश्चन में, तो क्वेश्चन में 102 हमने यहाँ पे लिख लिया। ठीक है, अब हमने उसको मल्टीप्लाई करके यहाँ पे लिखना है, तो ये हो जाएगा 102x और माइनस में ये 408 हो जाएगा। ठीक है, अब इसको लिख लो यहाँ पे, तो 102x और माइनस में 408, तो यहाँ पे देखिएगा ध्यान से, साइन चेंज, ये प्लस और ये माइनस।
एलिमिनेट हो गया। यहाँ पे इसको प्लस प्लस है, ये ऐड करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, 415 हो जाएगा। और इस तरीके से देखिए यहाँ पे आपका ये जो है ये रिमाइंडर आ गया, तो ये रिमाइंडर आ गया, बस इतना ही काम करना था, इसके बाद डिवाइड होगा नहीं। अब इसमें एक चीज और बता दूं, ये डिवाइड हो गया, इसमें आपको क्या चेक करना है, इसमें आपको देखना है ये px था तो आप इसको खुद चेक भी कर सकते हो कि 2x की power minus five x square minus six x और प्लस सेवन, ये जो है ये कैसे आ जाएगा, तो डिवाइड, इसमें डिवीजन एल्गोरिथम अगर लगाएंगे तो ये divisor x minus four multiply quotient two x cube plus में eight x square plus twenty seven x और प्लस में हंड्रेड टू ये आएगा और प्लस में फोर हंड्रेड फिफ्टीन। अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये जो आपका डिविडेंड जो polynomial था ये आपको आ जाएगा। ठीक है, एक तो ये बात बता दी। इसमें एक और बात बता दूं मैं आपको कि अगर आपको इसका सिर्फ आपको रिमाइंडर निकालना होता तो कैसे निकालते। देखिए क्वेश्चन में हमें px दिया हुआ है 2x की power four minus five x square minus six x और प्लस में सेवन, ये हमें दिया हुआ है px और हमें इस polynomial x minus four से डिवाइड करके रिमाइंडर निकालना है। तो x minus four is equal to zero करो, x की वैल्यू आ जाएगी फोर और वो फोर पे उसको px की वैल्यू निकालेंगे, मतलब p4 निकाल लो, यहाँ पे p4 निकाल लो और आंसर आ जाएगा। तो x का जगह पे फोर मतलब टू इंटू फोर की power four minus five into four का square minus six into four और प्लस में सेवन, इसको सॉल्व कर लीजिए, रिमाइंडर आ जाएगा। फोर की पावर फोर, चार चौका सोलह और सोलह का स्क्वायर छप दो सौ छप्पन, दो सौ छप्पन का डबल पांच सौ बारह, ये हो गया। चार चौका सोलह, सोलह पंचे अस्सी, माइनस अस्सी और माइनस चौबीस और प्लस में सात, इसको सॉल्व करेंगे तो देखिए क्या हो जाएगा, ये दोनों चीजें प्लस की है तो ये हो गया हमारे पास 519 और ये हो गया हमारे पास 104 और इस तरीके से इसको सॉल्व करेंगे तो ये हमारा आ जाएगा 415। और यहाँ पे देखिए ये रिमाइंडर और ये जो रिमाइंडर था ये हमारा सेम आ गया। तो खाली अगर रिमाइंडर निकालना हो तो आप इस तरीके से निकाल सकते हो और बाकी डिवाइड करने का प्रोसीजर मैंने आपको सिखाया ये। ठीक है स्टूडेंट्स, तो स्टूडेंट्स मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये डिवाइड अच्छे तरीके से जरूर समझ में आ गया होगा और अगर ये डिवाइड समझ में आ गया तो अब polynomial का किसी भी तरीके का डिवाइड आप आसानी से कर सकेंगे इस मेथड को यूज करके। तो स्टूडेंट्स मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये कॉन्सेप्ट अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और नए कॉन्सेप्ट के साथ, तब तक के लिए thank you very much and take care of yourself and जय हिंद जय भारत और सभी लोगों को all the best, bye bye.